क्या वजह है कि उस इतनी अच्छी कारकर्दगी के बाद जो है jamaat e Islami को जो है फिर मैंडेट नहीं मिला?
पाँच साल आईटी मिनिस्टर रहा, क्या है आईटी के अंदर आपके पास?
2015 में जो आपका मेयर था उसके लिए Mustafa Kamal साहब बोलते थे कि ये जो है इतने इख्तियार हैं कि शहर का कचरा उठा सकता है। मुझे याद है असगर अली शाह में जो है टेंट लगाया था और जो है इनको डीसी गार्बेज बना दिया था मेयर Karachi ने।
पेनाफ्लेक्स लगाने का उनको बहुत शौक है ना, पेनाफ्लेक्स इतने लगा देते हैं, इतने बैनर लगा देते हैं, सारा पैसा वो पेनाफ्लेक्स और बैनरों पर खर्च कर देते हैं।
ये पीपल्स पार्टी के कब इत्तेहादी नहीं रही MQM.
मरदमशुमारी तो हमने बाज वो कराई है ना, आबादी तो हमने बाजियाब कराई।
तीन करोड़ सवा तीन करोड़ से नीचे की आबादी है ही नहीं, तो आपने कैसे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया?
आपने कैसे, आपने तो डेढ़ करोड़ और प्लस तिहत्तर लाख दोनों कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया।
एक खालिद भाई को रॉ एजेंट कहते थे, दूसरे को नशई कहते थे, तीसरे को शराबी, चौथे को जानी, दो दो मरले के मुंह हो गए।
पीस Hafiz Naeem Ur Rehman साहब को शेरवानी की इतनी जल्दी थी कि उन्होंने ना शेरवानी क्या, उन्हें पजामा भी नहीं मिला पहनने को।
काम बताना स्टार्ट करें 2010 के बाद से लेकर अब तक।
इख्तियार 2013 में प्लेट में रख के गवर्नर सिंध फारूक सत्तार इन दोनों की मौजूदगी में वज़ीर आला को मुंतकिल किए गए।
1200 से आप सीट में जीत जाएं, बारह सौ, बारह सौ वोटर, 1200 मेरे अपने ख़ानदान के लोग हैं।
बात है वो मेयर बन नहीं पाए।
अगर मैं इलेक्शन में खड़ा हो जाता MQM के बाईकाट के बाद तो मैं भी जीत जाता।
हकीकी आ रही है, रात को खंबे बजाए जा रहे हैं, वो एंट्री दे रहा है, फला एंट्री दे रहा है। रात को लड़के नौजवान नस्ल पूरी पहरा दे रही है कि जी वो हकीकी एंट्री ना दे दे। वो कौन थे? गैर महाजिर थे। महाजिर कातिल, महाजिर मकतूल की सियासत की इन लोगों ने इस शहर के अंदर।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं Hammad Anwer और आप देख रहे हैं Hammad Anwer podcast sponsored by Echo Digit, जो कि है एक कंप्लीट डिजिटल सॉल्यूशन। नाज़रीन, इलेक्शन में अब कुछ दिन ही रह गए हैं, अब महीनों की बात भी नहीं रही है, आ, लेकिन एक कन्फ्यूजन है आवाम के ज़हनों में कि क्या इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। अगर हम सिर्फ Karachi की बात करें तो Karachi में आ, देखा जाए तो कैंपेन स्टार्ट हो चुकी हैं, पीपल्स पार्टी अपनी कैंपेन कर रही है, MQM ने तो नवंबर में गालिबन जो है कैंपेन स्टार्ट कर दी थी, हर इलाके हर टाउन में जो है वो जलसे कर रही है। jamaat e Islami जो है अब जो है उनके भी फेसबुक पे एड्स आने लग गए हैं और जो है कैंपेन शुरू हो चुकी है। आज मेरे पास कोई रहनुमा, कोई कारकुन, कोई ज़िम्मेदार मौजूद नहीं है। आज मौजूद है मेरे पास आवाम से दो नौजवान। इनसे पूछेंगे कि कर, Karachi के नौजवान बिलखुसूस, इनसे पूछेंगे कि क्या प्लान है आठ फरवरी के इलेक्शन का। और अच्छा, ये बिल्कुल ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल रॉ नौजवान है, एक ऐसे नौजवान हैं जो सियासी शऊर रखते हैं, तो इसीलिए इनको यहाँ पर मैंने मदऊ किया है कि इनसे पूछा जाए कि इनकी नज़र में, इन दोनों की नज़र में कौन सी पार्टी है जो ये डिलीवर कर सकती है Karachi में, जो माजी में अब तक जो है मेरे ख्याल से बीस पच्चीस साल हो गए Karachi को बने हुए आखिरी। क्या कोई है जमात जो Karachi को ओन कर सकती है? मेरे साथ मौजूद हैं अदील भाई। क्या हाल है अदील भाई?
अल्लाह करम है, आप सुनाए ठीक है
अदील भाई, पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड बताएं अपना।
जी। मैं मिडिल क्लास फैमिली से मेरा ताल्लुक़ है और मेरे वालिद साहब का मेडिकल स्टोर है अपना, मैं भी उसी मेडिकल स्टोर पे होता हूँ।
अच्छा। सही है। ठीक है।
और Karachi यूनिवर्सिटी से अल्हम्दुलिल्लाह इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट में मेरा एडमिशन है, उसमें मैं बी एक्स इकोनॉमिक्स में एडमिशन वो चल रहा है मेरा।
हम्म। वेरी गुड, ज़बरदस्त। इसी के साथ साथ हमारे पास साथ मौजूद है बिलाल वारसी भाई। बिलाल भाई कैसे हैं, क्या हाल है?
अल्लाह का करम आपका जैसे
बिलाल भाई आप, आपका ही बैकग्राउंड सुनना है मुझे।
बैकग्राउंड कुछ इस तरह का है कि वालिद साहब टीचिंग के शोबे से वाबस्ता हैं और मेरा अपना क्योंकि जॉब का माइंडसेट नहीं था तो मैं कारोबार की तरफ हूँ।
सही है। हम्म।
तालीम के एतबार से जामिया Karachi में शोबा सियासियात में मास्टर्स की डिग्री हासिल की है।
ज़बरदस्त।
उसके बाद एम एस किया है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में बहरिया यूनिवर्सिटी से।
हम्म।
तो ये थोड़ा सा बैकग्राउंड
गुड। यानी कि हम तीनों ही यहाँ पर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं,
जी जी
बिल्कुल एग्जैक्टली
Karachi के नौजवान।
अल्हम्दुलिल्लाह।
तो
ऐसा ही है,
जी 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 जी
आज Karachi के लौंडों वाली बातें होंगी आप लोग से ना, बिल्कुल
ऐसा ही ऐसा ही हाँ
बिल्कुल बिल्कुल
रिलैक्स हो गए।
हाँ।
ठीक।
बिलाल भाई आपसे स्टार्ट करते हैं। आठ फरवरी को किस किसको लग रहा है कि आपने वोट देना है और क्यों देना है?
आठ फरवरी हो या इससे पीछे चले जाएं बल्दियात, जो कि तीन दफ़ा एक्सटेंड हुए और फिर आगे आए उनवर्ड।
हम्म। सही है।
तो इस बार बल्दियात में jamaat e Islami को वोट किया हमने और पूरी फैमिली ने, और आठ फरवरी को भी jamaat e Islami को वोट करने जा रहे हैं।
अच्छा। हम्म। सही है।
The basic reason behind that कि they are the only vocal voice for Karachi.
सही है।
Beside that के उनको नुमाइंदगी कितनी मिलती है कितनी नहीं मिलती, क्या है क्या नहीं रहा, उसके बावजूद भी जब से इनके या Hafiz Naeem Ur Rehman साहब आए हैं तो Karachi इश्यूज़ को लेके काफ़ी वो वोकल हैं कि इलेक्ट्रिक हो, बहरिया टाउन हो, वाटर बोर्ड हो, तो इस वक्त वाहिद चॉइस jamaat e Islami नज़र आती है।
हम्म। अच्छा, हम देखते हैं कि देखिए वोकल होना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वोकल सिर्फ एक वक्त आता है कि वोकल होना भी सिर्फ जो है मसले का हल नहीं होता। तो आपकी नज़र में आज तक यानी कि अब तक कोई jamaat e Islami हल निकाल सकी? देखिए उन्होंने के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ धरने किए, उन्होंने जो है हुकूमतों के ख़िलाफ़ धरने किए, उन्होंने गैस की बंदिश के ख़िलाफ़ धरने किए, लेकिन उसका हासिल हुसूल कुछ निकला है?
सही।
तो मेरे इल्म में नहीं है तो आपके इल्म में होगा यकीनी तौर पे।
अच्छा, मैं आपके इल्म में इजाफ़ा करता चलूँ कि के इलेक्ट्रिक के जिसके ख़िलाफ़ कोई सियासी जमात बशमूल MQM Karachi की स्टेक होल्डर रही है, और इस वक्त भी आप इनकार नहीं कर सकते कि वो स्टेक होल्डर नहीं है, ठीक है।
हाँ। सही है। हम्म। सही है। बिल्कुल अच्छी बात है।
तो बशमूल MQM कोई के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाता, और इन तमाम सियासी जमातों के जो ज़िम्मेदारान हैं उनके रिश्तेदार अजीज़ के इलेक्ट्रिक में बड़ी बड़ी पोस्टों पर विराजमान हैं,
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है, jamaat e Islami के नहीं है, पक्की बात है।
jamaat e Islami के नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
सही है, सही है।
तो आप उसका अंदाज़ा इस बात से लगाएं ना कि के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ jamaat e Islami के अलावा कोई बोलता क्यों नहीं है।
हम्म।
नेपरा की हेयरिंग होती है तो Hafiz Naeem Ur Rehman नज़र आते हैं और कोई सियासी जमात नज़र नहीं आती।
अच्छा, चूँकि ये एक बहुत बड़ा जाइंट है, ठीक है, इसके ख़िलाफ़ मैं समझता हूँ कि उनका आवाज़ उठा लेना भी, जब कोई आवाज़ नहीं उठा रहा और वो एक फ़र्द आवाज़ उठा रहा है तो ठीक है, it's quite manageable.
हम्म।
Second thing के बहरिया टाउन, बहरिया टाउन में उन, उन उनकी बड़ी कारकर्दगी है, यानी अब तक के करीब कोई वो अरबों रुपए मलिक रियाज से वापस करवा चुके हैं।
हम्म। अच्छा।
बहरिया टाउन का जो मामला हुआ तो उसमें मलिक रियाज चल के, यानी जिसके पास <laughs> दीगर सियासी जमातों के लोग मिलने के लिए टाइम लेते हैं, वो चल के इनका जो मरकज़ है इदारा नूर हक, वहाँ पे आए और Hafiz Naeem Ur Rehman से मुलाकात की।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यानी एक वो किरदार होता है ना, यानी मैं किरदार को देख के वोट दे रहा हूँ कि किरदार है कि उसके नतीजे के अंदर वो बात कर रहे हैं, यानी अंडर the table क्या सेटलमेंट नहीं हो सकती थी। अरबों रुपए जो शख्स दूसरों को दिलवा सकता है, खुद किराए के मकान में रह रहा है, तो क्या कुछ नहीं कर सकता था।
हम्म। सही है।
तो वो एक ईमानदारी का एस्पेक्ट वो हमारे सामने आता है। दूसरा, डिलीवरेंस की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, तो लास्ट जो इनके पास मैंडेट था वो नेमतुल्लाह खान साहब के था, ठीक है, जिसमें शहर ने तेज़ी से तरक्की की, सात अरब रुपये खसारे के बजट से सैंतालीस अरब रुपये मुनाफे के बजट में चला गया आपका के एम सी।
हम्म।
उसको कंटिन्यू किया Mustafa Kamal साहब ने।
अच्छा, तो क्या मुझे, मैं आपकी बात काटता भी रहूँगा, क्या वजह है कि उस इतनी अच्छी कामया कारकर्दगी के बाद जो है jamaat e Islami को जो है फिर मैंडेट नहीं मिला Karachi में?
उसकी बहुत सारी वजूहात हैं।
हम्म।
jamaat e Islami सन 2000 में नेमतुल्लाह खान साहब मेयर बने।
हम्म। हम्म।
2002 के इलेक्शन होते हैं तो jamaat e Islami Karachi से एम एम ए की इत्तेहाद की सूरत में एम एन ए की सीट्स, एम पी ए की सीट्स
हम्म। हम्म।
विन करते हैं। फिर आता है 2008 का इंतखाब।
अच्छा, वो 2002 में mqm का बाइकआउट था।
नहीं, दो में mqm का बाइकआउट नहीं था, एक में था
2002 के कौन से इलेक्शन की बात कर रहे हो आप? जनरल election में।
जनरल इलेक्शन में, जो M N S M P S का कौमी इंतखाब, आम इंतखाब की बात कर रहा हूँ मैं, उसमें mqm का बाइकआउट नहीं था, बल्दियात में mqm का बाइकआउट था।
सही है, सही है, ठीक है, ठीक है। बल्दियात में था। हम्म।
अच्छा, 2008 आता है।
हम्म।
2008 में यानी ऑनवर्ड 2007 और उसके बाद ऑनवर्ड जो हालात रहे पूरे शहर के अंदर, हम सब वाकिफ़ हैं। तो अब उनकी यानी कि पॉलिटिकल स्ट्रेटजी कहें या क्या कहें, बाइकआउट पे चले गए 2008।
हम्म।
फिर 2013 आता है, उसमें भी बाइकआउट। तो दो इलेक्शंस का तो इन्होंने बाइकआउट किया।
हम्म।
अच्छा, बल्दियात कभी बाइकआउट नहीं किया इन्होंने, तो बल्दियात तो बल्कि लास्ट अगर कहा जाए कि करवाने का सहरा है तो वो सिर्फ jamaat e Islami का है, ठीक है, यानी सारी पार्टियां कह रही थी कि नहीं कराओ, आगे बढ़ाते रहो।
हम्म। ठीक है। हम्म।
और पीपल्स पार्टी का तो मिजाज है कि वो तो चाहते ही नहीं है कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर हो।
ये तमाम कारकर्दगी।
क्या आप तैयार हैं अपनी सेलिंग स्किल्स को प्रोफेशनल लेवल पे ले जाने के लिए? अगर हाँ, तो एको डिजिट्स आया आपके लिए एक sales accelerator course. Digital services की दुनिया में सेल्स से बढ़कर कोई काम नहीं और एको डिजिट्स आपको बनाएगा इस कोर्स का मास्टर। इस कोर्स में आपको दिए जाएंगे ट्रेनिंग सेशन फॉरेन इंडिविजुअल्स के साथ और साथ ही साथ इस इंडस्ट्री में पंद्रह सालों से काम करने वाले प्रोफेशनल्स। इस कोर्स को करने के बाद आप डॉलर्स में कमाने के काबिल हो जाएंगे और टॉप परफॉर्मर्स को एको डिजिट जॉब भी ऑफर करेगा। तो इंतजार किस बात का, अभी डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और बने हिस्सा Echo Digits digital sales accelerator course का। ज़बरदस्त। चलें इस पे हम डिटेल में भी बात करते हैं। हम ज़रा आदिल भाई को भी, आदिल भाई से भी पूछते हैं। आदिल भाई, क्या प्लान है आठ फरवरी का, किसको वोट देने जा रहे हैं?
हमारे भाई प्लान ये है कि mqm pakistan को वोट देंगे इंशाल्लाह आठ फरवरी को।
MQM पाकिस्तान को। अच्छा ठीक है,
जो कराची की नुमाइंदा जमात है, जिसने कराची में चीज़ें डिलीवर करी हैं, कराची के लिए आवाज़ उठाई है।
सही है। हम्म
सबसे पहली चीज़ रिसेंटली, अब मैं ज़्यादा पुरानी बातें नहीं करूँगा क्योंकि मेरी इतनी उम्र भी नहीं है कि मैं पुरानी बातें लेके बैठूँ।
हम्म हम्म हम्म
जो आज की जनरेशन है, जो आज के नौजवान तबका है, जो हमारी उम्र का इक्कीस साल बाईस साल, जी जी बिल्कुल देगा, इक्कीस साल बाईस साल तेईस साल पच्चीस साल तक जो लोग हैं, जो नौजवान हैं, तो उनको आज के बारे में जो आज हमने काम करें ना, शुरू से काम तो mqm जब से बनी है जब से करते हुए आ रही है।
वो आपको लगता है कि मुत्तहिदा को वोट देना चाहता है? सही। हम्म हम्म वो तो बोलने सिर्फ नेमतुल्लाह खान ने किए काम,
अब वो तो कह रहे हैं, वो तो ना नईम रहमान साहब भी कहते रहते हैं कि काम सारे मैंने करें।
हम्म। मैंने ये भी कहा कि उसको कंटिन्यू किया Mustafa Kamal साहब ने।
Mustafa Kamal ने किया।
हाँ, जहाँ जो बात है वो है।
हाँ सही है, सही, अच्छी बात है।
खैर, सबसे पहली चीज़, जब से मर्जर हुआ है mqm pakistan का पिछले डेढ़ साल से, जनवरी 2023 से एक साल हो गया उसको, तकरीबन तेरह जनवरी को आई थिंक एक साल हो जाएगा।
हम्म जनवरी जनवरी 2023, एक साल हुआ है। सही।
जब से मर्जर हुआ mqm pakistan का, एक मजबूत, मुतहर्रिक और मुनज़्ज़म mqm pakistan अपने वजूद में आई और उसके बाद से mqm pakistan जितनी तेज़ी से काम करा है उससे पहले शायद किसी जमात ने इस कराची में करा हो।
हम्म हम्म सही है।
सबसे पहली चीज़ मरदमशुमारी, जिसमें तिहत्तर लाख की आबादी mqm pakistan ने बाजियाब करवाई,
अच्छा।
उसको वन पॉइंट नाइन्टी फाइव एक करोड़ पचानवे लाख पे लॉक कर दिया गया था।
सही है।
लेकिन mqm pakistan के सात एम एन ए थे जिन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ साहब के पास गए, उनकी आंखों में आंखें डाल के उनको बोला ये सात सीटों की मारो तुम, अगर हम ये सात सीटें छोड़ दें तो तुम कल वज़ीर आज़म नहीं रह सकते।
हम्म हम्म पीडीएम की हुकूमत के।
जी तिहत्तर लाख की बाजियाबी आबादी बाजियाब कराई।
सही। सही।
दूसरी चीज़ जो jamaat e Islami आज ओन कर रही है कि हम कराची के वारिस हैं और हमने कराची के लिए जो पूरा कराची से इस टाइम ने पेनाफ्लेक्स लगाने का उनको बहुत शौक़ है ना, पेनाफ्लेक्स इतने लगा देते हैं, इतने बैनर लगा देते हैं, सारा पैसा वो पेनाफ्लेक्स और बैनरों पर खर्च कर देते हैं।
हम्म
तो मैं उनको मशवरा देता हूँ कि अगर इतना पैसा है तो वो किसी गरीब के बच्चे को नौकरी पर लगवा दें, इतने गरीब बच्चे घूम रहे हैं।
वैसे जलसा तो देखिए पॉलिटिकल एक्टिविटी तो करेंगे ना, आप भी तो झंडे लगा रहे हैं।
मतलब पॉलिटिकल एक्टिविटी एक अलग चीज़ होती है, जिस बिहाफ पे वो पैनाफ्लेक्सिंग और वो बैनर लगा रहे हैं मरदमशुमारी मरदमशुमारी तो हमने बाज वो कराई है ना, आबादी तो हमने बाजियाब कराई,
हाँ। हाँ। अच्छा मतलब वो आप कहना चाह रहे हैं कि जो mqm pakistan का क्रेडिट है।
काम हम करा रहे हैं, बैनर वो लगा रहे होते हैं।
सही है।
दूसरी चीज़ तिरपन यूनियन काउंसिल जो mqm ने बाइकाट करा बल्दियाती इलेक्शन का, उसकी मेन वजह थी तिरपन यूनियन काउंसिल जो कि पीपल्स पार्टी ने, जो कि यहाँ की वडेराना जागीरदाराना सोच की हामिल है पीपल्स पार्टी, उन्होंने वो तिरपन यूनियन काउंसिल उससे ज़्यादा थी जो उन्होंने उड़ा दी, लेकिन हमने उसे बाजियाब कराने के लिए अपने इलेक्शन से बाइकाट करा।
हम्म। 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 हम्म।
हमें इक़्तिदार का लालच नहीं था, हमें मेयरशिप का लालच नहीं था। हाफिज़ Hafiz Naeem Ur Rehman साहब को शेरवानी की इतनी जल्दी थी कि उन्होंने ना शेरवानी क्या, उन्हें पजामा भी नहीं मिला पहनने को।
हम्म।
तो खैर उन्होंने इस Karachi का सौदा कर दिया।
हम्म।
अब आज jamaat e Islami कहती है कि हम Karachi को ओन कर रहे हैं, हमने Karachi के लिए काम करा, हमने Karachi के लिए बहुत सारे एक्टिविटी, जैसे अभी बिलाल भी बात कर रहे थे कि के इलेक्ट्रिक और ये और वो, तो खैर अगर इतने काम करे होते तो Karachi की आवाम उन्हें सपोर्ट करती।
हम्म। हम्म, किया ना, दिया तो है बल्दियात में वोट पड़ा है।
बल्दियात में वोट कहाँ पड़ा, वो तो 1200 से आप सीट में जीत जाएं, बारह सौ, बारह सौ वोटर, 1200 मेरे अपने ख़ानदान के लोग हैं।
अब वो अलग बात है कि वो मेयर बन नहीं पाए। हम्म।
अगर मैं इलेक्शन में खड़ा हो जाता mqm के बाइकाट के बाद तो मैं भी जीत जाता।
हम्म। अच्छा।
1200-1300 वोट तो मेरे ख़ानदान के हैं।
हम्म।
एक तो ख़ानदान में भी शादी में लोग हज़ार अफराद बुला लेते हैं, और यहाँ पे आपने बल्दियात में देखा हज़ार वोट लेके कोई चेयरमैन बन रहा है, कोई वाइस चेयरमैन बन रहा है।
हम्म। सही।
तो ये खैरात पे, mqm की खैरात में मेयरशिप और ये जो जितना बल्दियाती इलेक्शन हुआ है mqm की खैरात पे हुआ है।
तो mqm ने आपने बोला कि जो है बॉयकॉट किया तिरपन सीट्स के पीछे, आपने क्यों तिरपन सीट्स को फोकस नहीं किया भाई? कैसे कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया? तिरपन यूसीज का मामला था।
अच्छा जनाब,
और फिर हाँ दूसरी बात, ये जो आप क्रेडिट ले रहे हैं इनका, आप क्या jamaat e Islami क्रेडिट ले रही है मरदमशुमारी वाला, इसका ही बता दें।
जहाँ तक मरदमशुमारी की बात है, अच्छा पहले तो मैं भाई साहब की ज़रा इन्फॉर्मेशन दुरुस्त करता चलूँ कि अभी पीपल्स पार्टी को कह रहे हैं कि जी वो वडेराना और ज़ालिमाना सोच की हामिल, ये पीपल्स पार्टी के कब इत्तेहादी नहीं रही mqm, ठीक है, कभी डायरेक्ट कभी इनडायरेक्ट इत्तेहादी ज़रूर रही है।
हम्म। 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 सही है। अभी नहीं थी दो हज़ार अठारह में, खान साहब के दौर में नहीं थी।
खान साहब के दौर में नहीं थी ना, वफाक का तो हिस्सा थी, सूबे में नहीं थी, उसके बाद पीडीएम का तो पार्ट थी, तो itself they are going with mqm।
हम्म। हम्म। सही है। लेकिन पीडीएम का अवार्ड पीपी नहीं थी ना?
किसने कहा पीडीएम का पार्ट पीपी नहीं थी मेरे भाई?
नहीं थी, नहीं थी।
तो आप अपनी इंफॉर्मेशन दुरुस्त करें।
नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, पीडीएम का पार्ट पीपी नहीं थी, पीडीएम का इत्तेहादी पीपी थी। फर्क है। चलें आप आगे बोले।
अलायंस पूरा था,
हाँ अलायंस पूरा था लेकिन पार्ट नहीं थी पीडीएम के अंदर नहीं आता।
वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के अगेंस्ट सब मुत्तफिक थे, चार्टर सेम था, फिर
हाँ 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 उसमें थी लेकिन पीडीएम का पार्ट नहीं थी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, वो फर्क है उसमें। हाँ आगे बोले।
तो ये पीडीएम की जितनी तेरह जमातें थी तो इसका तो पार्ट थी ना mqm।
हम्म। हम्म।
अच्छा दूसरी बात, इन्होंने कहा कि जी तिहत्तर लाख हमने बाजियाब कराए, तिहत्तर लाख बाजियाब कराए, सवा करोड़ आप खा गए।
कैसे?
कैसे?
हम्म।
तीन करोड़, सवा तीन करोड़ से नीचे की आबादी है ही नहीं, तो आपने कैसे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया
सही है। आपने कैसे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया? मैं एक ऐसा काउंटर,
आप बाजियाब करा लेते।
जी?
एक ऐसी काउंटर सवाल कर रहा हूँ, आपने कैसे, आपने तो डेढ़ करोड़ और प्लस तिहत्तर लाख दोनों कॉम्प्रोमाइज़ कर दिए।
<laughs> आपने एक लाख बाजियाब नहीं कराए, एक लाख बाद आप नहीं कराया आपने।
हाँ पॉइंट है बॉस।
पॉइंट है ना, ठीक है।
हाँ।
हुकूमत में ये थे, सही है।
हाँ थे बिल्कुल।
हम सड़कों पे एहतजाज कर सकते थे, jamaat e Islami सड़कों पे निकल सकती थी, वो काम कर रही थी, मौजूद थी सड़कों पे।
हम्म। हम्म। सही है।
जितना jamaat e Islami ने मरदमशुमारी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई उतनी तो किसी ने भी नहीं उठाई, ठीक है।
बिल्कुल नहीं उठाई। लेकिन मैं जो मेरा जो पॉइंट है ना मैं अभी दोनों की बिल्कुल न्यूट्रल लेके बात कर रहा हूँ लेकिन अभी जैसे आपने Mustafa Kamal की तारीफ़ की कि Mustafa Kamal ने काम करवाया तो मैं समझता हूँ इस मरदमशुमारी में भी इनकी तारीफ़ होनी चाहिए कि एटलीस्ट तिहत्तर तो बाजी आप करवाएं ना।
हम्म, हम्म। देखिए इससे ज़्यादा थे ना, इससे कम पे कॉम्प्रोमाइज़ कर गए, कर गए
अरे कर गए ना तो आप ये तो फिर आप तो उससे भी कम में कॉम्प्रोमाइज़ कर गए ना आप वोट इलेक्शन पे चले गए बल्दियाती इलेक्शन में चले गए आप।
भाई। बल्दियाती इलेक्शन का मरदमशुमारी से ताल्लुक नहीं था, हल्का बंदियाँ is a different thing, ठीक है, वो अलग टॉपिक।
हल्का बंदियों का था ना। हाँ सही है ठीक है
जमात इसका मरदमशुमारी का बल्दियात से ताल्लुक नहीं था, ठीक है।
सही है हाँ सही।
तिरपन यूनियन काउंसिल का तो था।
वो जवाब दे रहे हैं अभी जवाब दे रहे हैं हाँ।
तिरपन यूनियन काउंसिल का था, यही हल्का बंदियाँ थी।
हम्म सही है।
2015 का इलेक्शन किया, ठीक है, क्यों गई थी MQM 15 के इलेक्शन में?
हम्म
उसके बाद बाई इलेक्शन 18 का इलेक्शन क्यों गई थी MQM इलेक्शन में, ठीक है।
हम्म बिल्कुल सही बात है।
एक तो इनकी पोजीशन नहीं थी MQM की, साफ नज़र आ रहा था कि जी, और अभी भाई साहब बात कर रहे हैं हज़ार पंद्रह सौ हज़ार बारह सौ वोटों की, मुझे साबित कर देंगे कौन सा चेयरमैन, काउंसलर तो हो सकता है jamaat e Islami का हज़ार बारह सौ पे, कौन सा चेयरमैन हज़ार बारह सौ लेके जीता है?
मतलब ये डर रहे थे इलेक्शन में हाँ। हम्म हम्म सही है।
Hafiz Naeem Ur Rehman इटसेल्फ साढ़े सात हज़ार वोट लेके जीता है।
इनफ है साढ़े सात इनफ है।
हम्म यूसी लेवल पे इनफ नहीं है
सही है। वैसे टर्नआउट वैसे कम था।
भाई। टर्न आउट यूँ कम था ना, तीन बार तीन बार आप जब मुलतवी करेंगे, कंफ्यूजन लास्ट नाइट तक, जैसी कंफ्यूजन इस वक्त है, लास्ट नाइट तक भी कंफ्यूजन थी कि यार वो लेटर जारी हो रहा है, मुलाकात हो रही है पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत से मुत्तहिदा की कि भाई कुछ करो रोको, नहीं बनी बात, हो गया अगले दिन वोटर टर्न आउट के ऊपर उसका इम्पैक्ट आया।
ये तो हाफिज साहब ने भी बोला टर्नआउट कम था। हाँ। कंफ्यूजन वही वाली बात जो अभी सिचुएशन है। हम्म। हाँ बिल्कुल ऐसे ही। हम्म। लेकिन बिलाल भाई सवाल ये है कि jamaat e Islami का जो अप, मैंने jamaat e Islami को ना बड़े करीब से देखा और मुझे जहाँ तक पता है jamaat e Islami का जो अपना वोटर है ना जो वोटर है उनका वो बड़ा पक्का है।
हम्म
वो इधर उधर नहीं देता जाके तराजू पे वोट डालता है।
सही।
लेकिन क्या वजह थी कि उस बल्दियाती इलेक्शन में jamaat e Islami का खुद का वोटर भी नहीं निकला हालांकि आपकी कैंपेन सबसे ज़्यादा भारी थी बल्दियाती इलेक्शन में बल्दियाती इलेक्शन में।
किस वो इस इलेक्शन में
मतलब कम थे ना वो टर्नआउट कम था मैंने कहा था jamaat e Islami के ही बंदे नहीं निकले।
टर्न आउट देखें, टर्न आउट कितना था, ग्यारह बारह परसेंट, ठीक है।
हम्म, हाँ वो भी किस तरह हुआ था ग्यारह बारह परसेंट वो आपको पता है।
हाँ अच्छा, उसमें भी साढ़े पाँच पौने छः के करीब कोई लाख, यानी साढ़े पाँच लाख अराउंड इनके jamaat e Islami को वोट पड़ा है, साढ़े तीन के करीब पीटीआई को पड़ा है और तीन के करीब पीपल्स पार्टी को वोट पड़ा है, ठीक है।
हम्म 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 सही।
तो जितना भी वोटर निकला वो तो निकला ना,
मतलब ये जो वोटर था वो पूरा jamaat e Islami का था।
नहीं, पूरा jamaat e Islami का नहीं था, ठीक है।
हाँ।
इसमें बड़ी तादाद उस वोटर की थी जो कि पीटीआई और MQM से मायूस हो चुका था, जिसको नई उम्मीद Hafiz Naeem Ur Rehman की सूरत में नज़र आई।
सही है। ठीक है।
वो वोटर जो कि डाई हार्ड वोटर था Altaf Hussain का, उसने वोट किया jamaat e Islami को।
jamaat e Islami को। सही।
जी, वो वोटर जो डाई हार्ड वोटर था पीटीआई का, लेकिन वो ये समझता था कि Imran khan साहब को खुद let down करने में पीटीआई की Karachi क़यादत का बड़ा हाथ है,
हम्म।
सैकड़ों ग्रुप बने हुए हैं, नतीजा सामने है ना आपके। तो बहरहाल वो एक अलग टॉपिक है, उस पर हम बहस नहीं करते, लेकिन वो पीटीआई से भी तो मायूस था।
सही है।
उसने कहा कि जी वज़ीर आज़म Imran khan, मेयर हाफिज़ नहीं, वोट मिला ना।
हम्म।
एट the and क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो सबके सामने, तो आपके सामने रिजल्ट कि jamaat e Islami इस वक्त, यानी अगर लास्ट इलेक्शन तो जो बल्दियात है उसके हिसाब से उठा के देखें तो लीडिंग पार्टी है Karachi की।
सही। मेयर क्यों नहीं बन पाया हाफिज़ साहब?
मेयर ना बनने की वजूहात में सबसे बड़ी बुनियादी वजह है वो ग्यारह यूसियाँ जो रिकाउंटिंग के नाम पे छीनी गई।
हम्म।
जो ग्यारह यूसियाँ रिकाउंटिंग के नाम पे छीनी, उसमें हुआ ये कि बैलेट पेपर जो बैलेट की तादाद तो उतनी है, लेट से कि सत्ताईस सौ वोट पड़े किसी यूसी पे जमात को, वो जब रिकाउंट पे आए तो सत्ताईस सौ तो निकले, लेकिन उसकी जो बैक साइड है बैलेट पेपर की, उसके पीछे इलेक्शन कमीशन की स्टैंप नहीं है।
हम्म। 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 सही है।
यानी वो वेरीफाई करना ना MQM का काम है, ना jamaat e Islami का काम है, ना ही पीपल्स पार्टी या पीटीआई का काम है।
वो इलेक्शन कमीशन का सही है।
वो तो इलेक्शन कमीशन के अमले का काम है ना कि उसके पीछे स्टैंप है या नहीं है।
हम्म।
इस बुनियाद पे चार सौ पाँच सौ वोट रिजेक्ट किए गए और नतीजा तब्दील हो गया। तो वो ग्यारह यूसियाँ जो छीनी, एटी नाइन पे इस वक्त jamaat e Islami खड़ी है, इजाफ़ी सीटें जो मखसूस नशिस्तें मिला के एक सौ तीस पे, वो ग्यारह सीटें होती तो मखसूस नशिस्तें भी आगे बढ़ जाती जो कि एक सौ पचपन भी क्रॉस कर जाती। जब वो एक सौ पचपन क्रॉस कर जाते तो भाई वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन जाते।
ठीक है। सही है।
तो पीटीआई की फिर फिर पीटीआई के लोगों के साथ क्या किया, पीटीआई के तो छः तीस जो चेयरमैन थे उस दिन बत्तीस वो नहीं आए।
हम्म।
क्या प्रेशर था क्या नहीं था वो सबके सामने है। तो
तो वो उनसे बात हो गई थी मैं कल जमात वो jamaat e Islami को वोट देने वाले थे।
देखें पार्टी पॉलिसी के अगेंस्ट कैसे वोट दे रहे हैं, ना आना तो दूसरी जमात को फेवर देने के बराबर है ना।
हम्म। ऐसा ही है।
यानी पीटीआई की फ़ैन फॉलोइंग बेतहाशा बहुत अच्छी, वोटर इस वक्त भी चाहता है, ऑन ग्राउंड एक हकीकत है पीटीआई, आप उससे इनकार नहीं कर सकते, लेकिन
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं अभी ये सवाल ही आप दोनों से पूछने वाला था कि अगर पीटीआई को जो है फुल स्पेस मिलता है और लेवल प्लेइंग फील्ड मिलती है तो आपको क्या लगता है jamaat e Islami और MQM फिर कहाँ खड़ी हुई होगी? ये दोनों से मैं पूछूंगा ये सवाल।
हाँ आप बता रहे थे।
इसकी बात क्या चल रही थी?
बात ये चल रही थी कि पीटीआई के जो है कैंडिडेट्स आए नहीं वोट डालने के लिए मतलब जो हाँ।
वोट डालने नहीं आए ना, बल्कि पीटीआई का मैं कहता हूँ, यानी मैं ये बात कर रहा था कि ऑन ग्राउंड पीटीआई का वोटर सपोर्टर मौजूद है, ठीक है, लेकिन पीटीआई के साथ बदकिस्मती ये है कि ये Imran khan साहब को तो देख के वोट दे देते हैं अवाम, अवाम देती है वोट।
वोटर है बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अट्ठारह में अट्ठारह में दिया, कहीं उन्नीस बीस किया होगा, कहीं सोलह बीस किया होगा, ठीक है, लेकिन वोट पड़ा था, ऐसा नहीं था कि वोट नहीं पड़ा था पीटीआई को।
हम्म फ़ैन फॉलोइंग में।
लेकिन पीटीआई के हमेशा सेनेटर हो, एमएनए हो, एमपी हो, इवन ये कि फिर यूसी चेयरमैन क्या हैसियत रखता है यार, कि जिस पार्टी का सेनेटर बिक जाता है, लॉयल नहीं हो अपनी लीडरशिप के साथ, पार्टी के साथ।
हम्म हम्म।
चेयरमैन सेनेट जो सादिक संजरानी साहब बने, कैसे बने? ज़रदारी साहब ने गेम की और वो बन गए, तो वो भी तो पीटीआई की मदद से बने थे।
सही।
Imran khan साहब ने खैबर के अंदर
मतलब पीपी का चेयरमैन बन गया सेनेट चेयरमैन बन गया पीटीआई की मदद से।
मदद से, इसी तरह मेयर बन गया पीटीआई की मदद से।
हाँ ऐसा ही है बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
Imran khan साहब के नाम पे वोट लेकर आए और बाद में अपनी राय मुसल्लत कर दी।
बिल्कुल सही। आदिल भाई ये बताएँ कि ये jamaat e Islami जो है करार देती है Karachi के तमाम तर मसाइल को कि MQM और पीपल्स पार्टी की वजह से Karachi आज जो है इस हाल में। आप क्या समझते हैं कि Karachi इस हाल में किसकी वजह से?
देखिए मेरे हिसाब से Karachi इस हाल में, मैं मैं क्या पूरी Karachi को ही पता है कि पंद्रह सालों से पिछले पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और उन पंद्रह सालों में उन्होंने Karachi में कोई काम नहीं कराया, सिर्फ Karachi को बर्बाद करा।
हम्म। हम्म। फिर वही वाली बात है ना कि आप जो है पीपल्स पार्टी के साथ थे।
पीपल्स पार्टी से हमारा इत्तेहाद था ही नहीं इस पीडीएम में, हमारी वर्किंग रिलेशन थी।
इस पीडीएम में चलो मैंने मान लिया नहीं था।
ठीक है
चले आपने नवाज़ शरीफ से और शहबाज शरीफ से।
आठ से अट्ठारह तक तो पार्ट थे।
ठीक है,
आठ से अट्ठारह तक पार्ट थे आप।
उस टाइम काम कराया, उस टाइम तो लीडरशिप ही दूसरी थी हमारी,
कब? हाँ।
उस टाइम तो यहाँ की लीडरशिप के हाथ में पैसे थे ही नहीं ना।
मतलब वो लीडरशिप सिंसियर नहीं थी।
मतलब उस टाइम पे यहाँ की जो लीडरशिप थी, जो यहाँ की मौजूदा राब्ता कमेटी थी, जो चीज़ें थी, वो आपने बहुत दफ़ा senior deputy convener Mustafa Kamal भाई की उसमें बयान में सुना होगा, जो उन्होंने बताया कि वो वहाँ से फैसले होते थे सारे, हमारे हाथ में थे ही नहीं।
हम्म। सही है।
लेकिन अब हमारे हाथ में फैसले हैं सारे, अब सारी चीज़ें हम खुद कर रहे हैं।
तो 2005 से 2010 तक जो आपने काम कराया वो भी तो वही लीडरशिप करवाती थी ना काम, जिस पे आप बोले थे कि फैसले हमारे हाथ में नहीं है, तो वो लीडरशिप वही थी ना जो काम करवा रही थी।
कौन सी लीडरशिप? जी,
फिर उसके बाद 2010 में वो लीडरशिप ख़राब कैसे हो गई?
काम लीडरशिप ख़राब नहीं हुई, मैं ये नहीं कह रहा कि लीडरशिप ख़राब हो गई, फैसले वो करती थी, फैसले वो गलत कर रही है या सही कर रही है, सारे फैसले उनके हाथ में थे।
हाँ मतलब वो गलत फैसले करने लग गए 2010 के बाद। सही है।
तो वो वहाँ से इत्तेहाद हुआ है, सारी चीज़ें हुई।
लेकिन अभी की जो आप रिसेंटली बात कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद, तो इत्तेहाद नहीं रिलेशन था, वर्किंग रिलेशन था वो, उसमें पहले मुआहिदा हुआ हमारा।
मतलब ऐसी जमात से मैं रिलेशन, देखिए ऐसी जमात से मैं रिलेशन क्या कर सकता हूँ, ये मेरे ज़मीर गवारा देता है, जिसको मुझे पता है कि इलेक्शन के वक्त में मुझे जाके बोलना है कि जागीरदारा वडेराना सोच का सोच की मालिक है, इसने कराची का खाया, तो फिर उसके बाद जब इलेक्शन हो जाते हैं तो फिर मैं कोलेशन में चले जाता हूँ उसके साथ। ये मतलब ये कैसे होता है?
नहीं, इलेक्शन देखिए हमारे भी आपकी एक जगह कहीं ना कहीं मजबूरी बनना पड़ती है। उसकी वजह ये है, उसकी वजह ये है कि जब इख्तियारात उनके हाथ में, जैसे बल्दियाती इलेक्शन हुआ था, वसीम अख्तर भाई मेयर थे, उनके हाथ में इख्तियारात नहीं थे।
अच्छा, क्या है MQM की मजबूरी पीपल्स पार्टी? हाँ। हम्म। हम्म।
सारे इख्तियारात किसके हाथ में थे? सिंध हुकूमत ने अपने हाथ में रखे हुए थे। जो लोकल गवर्नमेंट के इख्तियारात हैं उन्हें देने चाहिए थे, वो दे नहीं रहे थे, अपने हाथ में थे।
अच्छा। हम्म।
तो उस टाइम और इत्तेहाद नहीं करा, उनसे वर्किंग रिलेशन करी, सो उनसे बात करी। अच्छा, सियासी जमातों में होता है बहुत सारी चीज़ें।
हम्म।
अब जैसे भाई का कहना था कि वो हमारा पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद, तो जब Hafiz Naeem Ur Rehman साहब को जब जब ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने भी इत्तेहाद करा, पीपल्स पार्टी के साथ भी खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उन्होंने पीटीआई के साथ भी खड़े होकर, उनके अपने एक्स यूसी चेयरमैन अभी सिमनाबाद के, जिनकी आपने I think video देखी हो सोशल मीडिया पे बड़ी चल वायरल हुई है, वो खुद कह रहे हैं कि नईम उर रहमान साहब इतने बड़े मुनाफिक शख्स हैं कि अपनी जब उनको मेयरशिप जा वो अमीरशिप जारी होती है उनकी, तो वो कोई नया चूरन लेकर आ जाते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
अपनी जब उन्होंने एम एन ए बनना होता है तो पीटीआई से मिल जाते हैं, अपना कोई मेयर बनाना होता है पीपल्स पार्टी से कॉम्प्रोमाइज़ करने बैठ जाते हैं।
हम्म।
तो ये पहले अपने गिरबानों में झाँकें, फिर किसी पे इल्ज़ाम लगाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें किसी पे इल्ज़ाम लगाने की और हमें किसी चीज़ देखने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारे पास हम काम इतना है बताने को, हम अपने काम भूल जाते हैं, काम इतना है।
चलें आप काम बताना स्टार्ट करें। 2010 के बाद से लेकर अब तक।
2010 के बाद से लेके अब तक क्या काम हुए हैं?
हाँ, नेशनल असेंबली में थे आप, प्रोविंशियल असेंबली में थे, फिर दो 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 हज़ार पंद्रह में आपका मेयर आया, क्या काम था?
जी जी, ठीक है।
अच्छा, अब मैं एक और बात, 2015 में जो आपका मेयर था उसके लिए Mustafa Kamal साहब बोलते थे कि ये जो है इतने इख्तियार हैं कि शहर का कचरा उठा सकता है, ऑन ग्राउंड है।
ठीक है।
या मुझे याद है असगर अली शाह में जो है टेंट लगाया था और जो है इनको डीसी गार्बेज बना दिया था मेयर कराची ने, वसीम अख्तर ने। तो ये Mustafa Kamal बोलते थे कि इतना इख्तियार तो थे कि मेयर कचरा उठा सकता है एटलीस्ट, तो वो कचरा क्यों नहीं उठाया?
ठीक है, बहुत सारे काम करें, किसने कचरा नहीं उठाया?
हाँ कहाँ वही तो कहाँ मेयर कराची ने आपके जो वसीम अख्तर थे।
नहीं नहीं, बहुत सारे कचरा क्या उठाया है, इतने प्रोजेक्ट जो थे वसीम अख्तर भाई के दौर में मुकम्मल हुए हैं और बहुत सारी सफाई मुहिम स्टार्ट हुई, वो मुकम्मल करी।
अच्छा। हम्म। कौन से? मतलब पूरा चमक गया था कराची।
पूरा नहीं चमक गया था, मैं तो कह रहा हूँ ना आप कि इख्तियारात ही नहीं थे तो पूरा कैसे चमकाते?
अच्छा, नहीं तो वही तो मतलब Mustafa Kamal बोलते थे कचरा उठाने के इख्तियार थे मेयर के पास।
वो उस टाइम मुस्तफ़ा भाई के सामने एक सियासी पार्टियाँ होती है ना, एक दूसरी हरीफ थी, तो वो तनकीद होती थी।
अच्छा, सही,
अब वो खुद आए हैं तो वो खुद बता सकते हैं कि क्या चीज़ थी क्या नहीं।
ठीक है ठीक है। अच्छा बिलाल भी मुझे ये बताएं कि अब जो इलेक्शन होने वाले हैं, देखिए नेशनल असेंबली और प्रोविंशियल असेंबली के इलेक्शन है, जाहिर सी बात है jamaat e Islami यहाँ से जीतती है तो किसी के ना किसी के साथ कोलेशन में जाना होगा या अपोजिशन में आना होगा, ठीक है। अगर ये फेज़ आया कि MQM से इत्तेहाद करना हो या पीटी पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद करना हो, jamaat e Islami आपको लगता है करेगी इन जमातों से इत्तेहाद?
ज़रूरत पड़ गई।
देखें, आपकी बात को रोकते हुए मैं भाई से आपने सवाल किया था 2010 से ऑनवर्ड अट्ठारह तक की कारकर्दगी का और आज तक की कारकर्दगी का।
हम्म। हम्म। हम्म।
भाई घूम के फिर वापस हाफिज़ नईम पे आ गए थे, तो शायद इनको हाफिज़ नईम फोबिया हो गया है।
हम्म। हम्म।
तो बहरहाल मामला यह है कि जहाँ ये हाफिज़ नईम को मुनाफिक कह रहे हैं, तो अभी इन्होंने ख़ुद कहा कि वो Mustafa Kamal साहब तो वो दूसरी जमात में थे और वो एक खालिद भाई को रॉ एजेंट कहते थे, दूसरे को नशई कहते थे, तीसरे को शराबी, चौथे को ज़ानी, दो दो मरले के मुँह हो गए।
हम्म। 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 हम्म।
ये सारे अलकाबात तो बड़े बड़े जलसे करके कमाल साहब फरमाते थे।
हम्म। हम्म।
तो इस बात को मैं क्या मुनाफिकत नहीं कहूँ। तो बहरहाल एक और बात कही भाई ने कि जी इख्तियारात नहीं थे। तो मेरे भाई इख्तियारात 2013 में प्लेट में रख के गवर्नर सिंध फ़ारूक सत्तार इन दोनों की मौजूदगी में वज़ीर आला को मुंतकिल किए गए। MQM जस्ट उस टाइम वॉकआउट कर गई थी असेंबली से।
हम्म।
आप शहर में पत्ता नहीं हिलता था आपकी मर्ज़ी के बगैर। MQM की बात कर रहा हूँ मैं, आप करते ना उस वक्त। jamaat e Islami से अगर हम कहेंगे जी एहतजाजी सियासत, हाँ ठीक है वो एहतजाज करते हैं, कोई सड़क ब्लॉक कर दी होगी, लेकिन MQM की तो पावर थी ना, पब्लिक में एक्सेप्टेंस, स्ट्रीट पावर, क्या कुछ नहीं था।
हम्म।
तो बहरहाल प्लेट में रख के इख्तियारात दिए गए, उसके बाद रोना रोया गया। तो ये तो थी 2013 तक की इनकी सूरत हाल। उसके बाद डिलीवर ना करके आखिर में रोने गाने करके वो फाइल फेंक के, वो भी <laughs> ड्रामा ही एपिसोड सबको याद है कि किस तरह वसीम अख्तर साहब चले गए और आज फिर वो बैठे हुए थे अभी जब कमाल साहब तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस को वापस आए थे।
हम्म।
तो बहरहाल अब आप आए हैं इस बात पे कि जनाब अगर jamaat e Islami कुछ सीटें लेती है तो वो लाजमन किसी के साथ कोलिशन में जाएगी।
हम्म। ये अपोजिशन में जाएगी।
Hafiz Naeem Ur Rehman साहब का क्लियर विजन है कि हमने जितनी सीटें लेनी है, वैसे तो कोशिश उनका टारगेट ये लाजमी सी बात है, लीडरशिप होती है वो जब मैदान में उतरेगी जीत के लिए उतरेगी।
हम्म। ठीक है।
तो उनका अज़्म ये है कि सिंध हुकूमत हमारे बगैर ना बने, टारगेट है, टारगेट सरबंदा सेट करता है अपने मुताबिक।
हम्म।
तो अगरचे ऐसा होता है तो लाजमी सी बात है MQM होगी या पीपल्स पार्टी होगी। फ़र्क इतना होगा कि अगर jamaat e Islami Karachi की नुमाइंदगी करते हुए किसी हुकूमत का पार्ट होगी ना, तो वो जस्ट सेनेटरशिप फैसल सब्ज़वारी के लिए या गवर्नरशिप लेके बैठ के चूरन देने के लिए या दो चार मिनिस्ट्रीज़।
हम्म।
अब आप मुझे एक बात बताएं ना, पाँच साल IT minister किसका था?
MQM का था।
MQM का, पूरे पाकिस्तान का IT minister था। MQM Karachi की थी, अमीन उल हक साहब MQM के IT minister थे। क्या काम हुआ IT पे?
ये मैं इनसे पूछूंगा।
ठीक है, इससे IT पे कोई काम नहीं हुआ।
हम्म।
उसके बरक्स Hafiz Naeem Ur Rehman साहब बनु काबिल के उन्वान से वो प्रोग्राम चला रहे हैं।
हम्म। सही।
लाखों बच्चे उसके अंदर मुस्तफ़ीद हो रहे हैं।
तो इनके जो गवर्नर हैं वो भी तो चला रहे हैं कामरान टेसोरी।
एंड रिज़ल्ट अभी तक सामने नहीं आया है। वो आज तक जी एक फ़ेज़ जा चुका है, टू पॉइंट ज़ीरो शुरू हो गया उनका, दस अक्टूबर को उसका बाग जिना में टेस्ट हुआ था, सेकंड फ़ेज़ चल रहा है उसका।
जमात jamaat e Islami वाले का आ गया। सही है। हम्म। सही है। ठीक है।
और बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज सामने हैं कि जिस जो इसका बायस बन रही है कि आपके मुल्क के अंदर IT revenue बढ़ाने का बायस बन रही है, तो ये Hafiz Naeem Ur Rehman का विजन है। विजन सामने है ना जी।
हम कोलेशन पे बात कर रहे थे बहरहाल। कोलेशन पे बात कर रहे थे हम।
कोलेशन पे बात कर रहे थे, तो मैं वही आपसे कह रहा हूँ ना कि अगर किसी के साथ कोलेशन पे जाते हैं तो Karachi के लिए जाएंगे।
अब मैं आपसे पूछूं सवाल कि अगर MQM गई थी किसी मजबूरी में पीपल्स पार्टी के साथ कोलेशन में या पीएमएलएन के साथ कोलेशन में, तो वो गलत कैसे था और आपकी कोलेशन कैसे जस्टिफाई है? अभी तो आपने गए नहीं है ना, अभी तो आप, हमें क्या पता कि आप भी मिनिस्टर के लिए जा रहे हो, हमें क्या पता जो है नईम, नईम क्या नाम है, नईम रहमान साहब जो है वो जो है उनको कोई मिल जाए वजारत एजुकेशन की मिल जाए, उसके बाद जो है वो भी ऐसी ही करें।
सही भाई, अगर वजारतों का मामला होता ना तो पीपल्स पार्टी पच्चीस टाउन और डेप्यूटी मेयरशिप दे रही थी, ठीक है।
सही है। तो वो तो उनको मेयर उस वक्त देखिए, अगर मैं जीत गया हूँ तो मैं तो मतलब मेयर की सीट दिख रही है ना।
देखें, मैं मैं कोलेशन पे बात कर रहा हूँ, मैं आपके कोलेशन का जवाब दे रहा हूँ, ठीक है।
हाँ हाँ।
मैंने पहले क्या जवाब दिया कि jamaat e Islami जाएगी तो Karachi के लिए जाएगी, ठीक है।
देखिए मौक़िफ़ होना चाहिए तो खान साहब की तरह, हमें नहीं बात करनी इनसे, ना नून लीग से बात करेंगे ना पीपल्स पार्टी से बात करेंगे।
ये सियासी तर्ज अमल नहीं होता कि हमें बात नहीं करनी।
सही। हम्म।
सियासत में दरवाजे,
तो फिर उन्होंने भी तो बात की तो, तो उन, उनकी बात से एतराज़ क्यों है आपको?
तो आप उनसे पूछ लेना कि उस इत्तेहाद का रिजल्ट क्या है मेरे भाई। मैं आपसे वही तो पूछ रहा हूँ कि पाँच साल IT minister रहा, क्या है IT के अंदर आपके पास?
हम्म। हम्म सही।
इतना पोटेंशियल रखने वाला शहर गुटके मावे पे लगा दिया पूरी नस्लों को आपने।
ठीक है। MQM ने तो नहीं बोला ना कि गुटके खाओ।
यार छोड़ देना, किस तरह ये रातों को, भाई का ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट ईस्ट कोरंगी वगैरह साइड से है, क्या होता था वहाँ पे?
<laughs> हाँ, हम्म। क्या होता था?
हकीकी आ रही है, रात को खंबे बजाए जा रहे हैं, वो एंट्री दे रहा है, फला एंट्री दे रहा है। रात को लड़के नौजवान नस्ल पूरी पहरा दे रही है कि जी वो हकीकी एंट्री ना दे दे। वो कौन थे? गैर महाजिर थे। महाजिर कातिल, महाजिर मकतूल की सियासत की इन लोगों ने इस शहर के अंदर।
हम्म।
वही भाई जो रातों को ड्यूटियाँ देते थे, सुबह उन्हीं की बहनें जो चौरंगियों पे फैक्ट्री की गाड़ियाँ आती थी ना कॉन्ट्रैक्ट कैरेजेस की, उसमें बैठ के फैक्ट्रीज जाके काम किया करती थी कि घर चले उससे। ये ड्रॉबैक किसका है? ये jamaat e Islami ने किया था, ये MQM का क्रेडिट है, डालें ना उनके खाते में। वही, यानी आप तो लिसानी सियासत करते थे ना, वही माएँ बहनें हमारी जाके पठान पंजाबियों के बीच में फैक्ट्रीज में काम कर रही होती थी।
हम्म।
क्यों वो नज़र नहीं आता? हड़ताल होती थी आपकी, कौन सा किसी पठान पंजाबी का इलाका बंद होता था मुझे बताएं आप। मैं गुलिस्तान जौहर में रहता हूँ, मुझे कोई चीज़ चाहिए होती थी मैं पहलवान कोट जाता था, मैं डालमिया जाता था। डालमिया में किस महाजिर की दुकान है? किसी की नहीं है। उनका महीने भर का राशन एक एक हड़ताल वाले दिन बढ़ जाता था मेरे भाई।
महीने भर की सेल वो एक दिन में कर लिया करते थे आपकी हड़ताल के नतीजे में। आपके जो हड़ताल के नतीजे में इलाके बंद होते थे, जो आपके लंगड़े काणे टुंडे, बाद में पता चलता है कि वो खुद ही मारे, उनके एहतजाज के नतीजे में आप हड़ताल करते थे।
हम्म।
उसके बाद आपके जो इलाके बंद होते थे तो वो तो आपके अपने महाजनों की दुकानें होती थी ना जो बंद होती थी। आपने माशी इस्तेसाल भी अपने ही लोगों का किया ना, पढ़ी लिखी कौम थी। आपने नहीं जी पठान पंजाबी नकल करता है हम भी करेंगे। आज कहाँ खड़े हम? आज लिटरेसी रेट पंजाब का आपसे ज़्यादा है।
बिल्कुल सही, लेकिन मैं आऊँगा आदिल भाई के पास दोबारा से।
जी।
आदिल भाई बड़ी गहरी बातें की है, इसका काउंटर करें किसी तरह, मतलब ये तो बाजी लेके जा रहे हैं इस डिबेट में। बात तो देखें मुझे समझ में आने वाली है ये सारी बातें कि अगर देखें वो कोलेशन की बात कर रहे हैं तो आप भी कर रहे हैं, लेकिन आप कर चुके हैं, वो करने जा रहे हैं।
बात जी जी। जी ठीक है।
आपने जो किया उसके नतीजे बड़े ड्रॉन हैं। अभी तो कोई मतलब कोई ऐसा IT minister का भी पूछूंगा कि IT का क्या काम हुआ।
IT मिनिस्टर पे हमाद भाई ओरंगी टाउन में एशिया की सबसे बड़ी कच्ची आबादी ओरंगी टाउन, सही है।
हाँ। हम्म। सही है, ऐसे ही है।
IT minister Aminul हक भाई वहाँ के एमएनए थे, उन्होंने वहाँ स्कूल बना के दिया IT के ऊपर, सही है ना।
हम्म। अच्छा।
उसी तरह हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक IT centre खोलें। डिस्ट्रिक्ट कोरंगी आप चले, मैं आपको दिखाता हूँ उसका इफ्तिताह एडमिनिस्ट्रेटर उस टाइम वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कोरंगी के थे हमारे शरीफ खान भाई, उन्होंने और कामरान टिसोरी भाई ने, इन लोगों ने करा, सही है ना।
अच्छा। हम्म, ज़बरदस्त। अच्छा।
ये IT ministry की अगर बात कर रहे हैं तो हमने डिलीवर करा, IT ministry पे काम करा।
हम्म। हम्म।
उसके बाद सेकंड चीज़ पे आ जाएँ, भाई थोड़ा सा जज्बाती हो गए थे कि वो गुट के मावे पे लगा दिया और ड्यूटियों पे लगा दिया।
हम्म।
तो देखें उस टाइम का कराची और इस टाइम का कराची बहुत फ़र्क है। उस टाइम के कराची में चलते फिरते माओ बहनों की इज़्ज़त को नहीं लूटा जाता था, जैसे कि आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं बहुत सारी क्लिप्स चल रहे होंगे कि कोई बाइक वाला जा रहा है, चलते फिरते कोई माँ बहन जा रही है, उसके हाथ मार दिया। <clears throat> दूसरी चीज़, उस टाइम शहर की सड़कों पे ऐसे नौजवान नहीं मरते थे। आए दिन जो डकैतियों में हमारे कराची के नौजवान मर रहे हैं, ये उस टाइम की बात कर रहे हैं जिस टाइम भाई कह रहे हैं ड्यूटियाँ देते थे, तो उस टाइम वो ड्यूटियाँ नहीं थी,
किस टाइम की बात कर रहे हैं आप? सही है।
भाई के टाइम की बात कर रहे हैं जिसकी नफ़ी कर रहे थे।
चौकीदारी चौकीदारी करते थे उस टाइम की, चौकीदारी करते थे उस टाइम ना।
हम्म।
MQM के कारकुन की बात हो रही है ना अभी, उस टाइम वो MQM का कारकुन चौकीदारी करता था अपने इलाके की आवाम के लिए।
हम्म। सही है।
एक एक कारकुन
तो मतलब एम के देखिए ना, अब नौजवान को आप चौकीदारी पे लगाएंगे तो कमाएगा कैसे? हम इसी में तो रहेगा, चौकीदारियां करने में तो रहेगा। सवाल एक।
MQM ने, अच्छा ये भाई बोल रहे हैं कि हम बहनें और माएँ बहनें काम करने जाती थी, तो भाई जितने आज कराची में जितने लोगों की गवर्नमेंट नौकरियां हैं, सही है ना, जितने लोगों की नौकरियां हैं गवर्नमेंट की और जितने लोग गवर्नमेंट में नौकरियों में काम कर रहे हैं, तो वो MQM के दौर में ही तो लगे हैं।
हाँ। हम्म।
इनके दौर में कोई एक बंदा दिखा दें, ये बोले भाई हाँ हमने इतने लोगों को लगवाया है।
अच्छा।
अब कराची के अंदर ड्यूटियां देते थे, ये कह रहे हैं लसानी सियासत, भाई लसानी सियासत तो करना पड़ रही थी ना हमें।
हम्म, बिल्कुल सही है। वाटर बोर्ड में जो है लगी केएमसी में।
उसकी वजह ये हमारे कोटे पे सिक्सटी परसेंट दही फोर्टी परसेंट कराची के है, तो आप उस फोर्टी परसेंट पे भी बाहर के लोगों को डोमिसाइल बना बना के मुसल्लत कर रहे हो हमारे ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें लसानी सियासत तो खुद ही हो रही है ना, हम तो कर ही नहीं रहे। अभी आप लसानी सियासत की बात कर रहे हो, अंदरून सिंध में बोलू खानजादा भाई को शहीद कर दिया जाता है, ठीक है, उनके कातिल सरेआम अस्पताल में लेटे हुए हाथ पे हाथ रख के वीडियो बना रहे हैं, सेल्फियां बना रहे हैं, पकड़े कानून नाफिज करने वाले इदारे उन्हें।
हम्म। हम्म। सही।
ये कह रहे हैं लासानी सियासत, लासानी सियासत तो ये कर रहे हैं। अफगानी जो इस शहर के अंदर जितने डकैत चोर पकड़े जा रहे हैं वो गैर कानूनी तौर पे मुकीम अफगानिस्तान से आए हुए लोग जो कर रहे थे, ये उनका दिफा करने के लिए खड़े हो गए।
हम्म।
इन्होंने आज तक Karachi के नौजवान पे बात नहीं करी कि उनको मारा जा रहा है, उनको डकैती में मारा जा रहा है, उनसे छीना झपटी हो रही है, उन फूड पांडा, उस पर बात नहीं कर रहे, अफगानियों के लिए बात कर रहे हैं।
हम्म।
ये कह रहे हैं लसानी सियासत, भाई लसानी सियासत तो आप कर रहे हो, हम तो कर ही नहीं लसानी सियासत, हम तो कह रहे हैं कौमी जमात है, हम कौम की सियासत कर रहे हैं। अभी हमारा मंशूर है, अभी आईनी तरमीम का आपने सुना होगा, एक बहुत बड़े तजियाकार हैं, उनका नाम मैंने देखा था, एजाज़ सईद, जियो न्यूज़ पे होते हैं, तो वो बड़े बड़े तजियाकार तारीफ़ कर रहे हैं आज MQM की कि उन्होंने आईनी तरमीम, जिसका एक नुक्ता ये है कि वो एन एफ सी अवार्ड होता है, जो चारों सूबों को मरकज़ से जो पैसा आता है वो चारों सूबों में डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो वहाँ के वज़ीर आला क्या करते हैं, वो अपने अपने इलाकों में लगा लेते हैं।
हम्म। सही है। ठीक हो गया।
मिसाल के तौर पर मेरा कोई दोस्त है और मैं उस सूबे का वज़ीर आला हूँ तो मैं अपने इलाके में लगा देता हूँ, नीचे डिलीवर नहीं होते। MQM वो तरमीम के लेके मंशूर में आई है उस तरमीम को, कि उस तरमीम के थ्रू जो वज़ीर आला को पैसे मिल रहे हैं वो एक नीचे काउंसलर तक डिलीवर हों।
हम्म।
अब आप मुझे छोटी सी मिसाल दें, आपके घर में गटर का पानी भर रहा है आपके आगे, तो आप वज़ीर आला हाउस जाएंगे उस गटर के पानी को साफ़ करवाने के लिए?
मैं तो भंगी के पास जाऊंगा, मुझे पता है वज़ीर आला के पास जाने के क्या होगा।
भंगी के पास जाएंगे ना, वहाँ तो नहीं जाएंगे ना, क्योंकि आप काउंसलर के पास भी क्या बोलेंगे, उसके पास इख्तियार नहीं है, उसके पास पैसा ही नहीं है।
हाँ।
तो वो पैसा वहाँ से लाके नीचे डिलीवर MQM कर रही है।
हम्म। हम्म।
MQM के पास काम है बताने को, इल्ज़ाम नहीं है कि भत्ता खोरी और जो हड़ताल, और अभी तो कोई हड़ताल नहीं हो रही, अभी तो कोई भत्ता खोरी नहीं हो रही, आज भी लोग मर रहे हैं।
हम्म।
कल मलीर में मॉडल कॉलोनी में मैं आर थ्री ग्राउंड पे बैठा हूँ, मेरे सामने पांच फायर होते हैं। क्या होता है, हाफिज स्वीट से तीन बंदे निकल के जा रहे थे, उनके पीछे आए, टारगेट करा, मार दिया।
अच्छा। हम्म।
एक के यहाँ दो गोलियां मारी, एक के यहाँ मारी, एक के बाजू पे मारी। किसने मारी? MQM ने मारी। कौन भत्ता खोरी कर रहा था? MQM भत्ता मांग रही थी। भाई ये तो अभी भी हो रहा है, उस वक्त भी हो रहा था।
हम्म।
ये तो एक साजिश के तहत MQM को बदनाम किया जा रहा था। और रही बात नौजवानों की, ये कह रहे हैं नौजवानों को हमने गुट के मावे पे, तो इन्होंने कौन सा नौजवानों को आला तालीम याफ्ता बना दिया?
सही है।
इन्होंने तो इस्लाम के नाम पे, जिहाद के नाम पे लोगों को मरवा दिया।
हम्म। हम्म।
इनके Hafiz Naeem Ur Rehman कहते हैं कि हमने पैंतालीस साल से कम उम्र कोई कारकुन नहीं है। भाई मेरी बाईस साल उम्र है, आप मुझसे भी दो हज़ार दस की बात कर रहे थे, उस टाइम तो मैं बहुत छोटा था।
हम्म।
मेरी बाईस साल उम्र है, मैं MQM का सपोर्टर हूँ, हमदर्द हूँ। मैं तो मैं पूरा ख़ानदान मेरा सपोर्टर है, हमदर्द है। और अल्हम्दुलिल्लाह आठ फरवरी को हम MQM पे पतंग भी ठप्पा लगाएंगे।
हम्म।
और दूसरी चीज़ वो जो इसकी गुटके मावे वाली, सॉरी उस बात में था मैं, तो इन्होंने तो इस्लाम के नाम पे आधे से ज़्यादा नस्ल मरवा दी। पच्चीस साल से कम उम्र लड़कों को बोला जहाद जहाद इस्लाम जहाद, उनको मरवा दिया और अपने बच्चों को पढ़ने भेजा हुआ अमेरिका। अभी इन्होंने एक मंशूर निकाला, वो मेरी नज़र से वीडियो गुजरी थी, सराजुल हक साहब हैं जो इनके ना, तो वो कह रहे हैं कि वो खैबर पख्तूनख्वा में लड़कियों का अलग लड़कों का अलग स्कूल बनाएंगे।
हम्म। हम्म।
भाई अपने बच्चों को पढ़ना है अमेरिका भेज दो, यहाँ के बच्चों की तालीम, यहाँ की माएँ बहनें, डॉक्टर या अगर बच्चा बीमार हो जाता है डॉक्टर नहीं के पास जाते हैं ना लेके, अपनी माँ बहन बीमार हो जाती है उसके पास लेके जाते हैं ना, तो उनकी तालीम क्यों बर्बाद कर रहे हो?
सही है।
कह रहे हैं आज़ाद कश्मीर, कश्मीर को हम आज़ाद कराएंगे। अब अगर कश्मीर को आज़ाद कराने ये चले गए तो वहाँ से यही आवाज़ आ रही होगी, एक नान दो चपाती भाग जमाती भाग जमाती, कश्मीरी भी अब ये नारा मार रहे होंगे।
अच्छा,
तो ये सारी चीज़ें हमारे भाई।
लेकिन मुझे ये बताए ना कि MQM को अब हम इसको इस तरह कर लेते हैं कि आप इस बात को जस्टिफाई करेंगे, मैं आपको दो मिनट दे रहा हूँ कि MQM को भाई जो देखने वाले हैं वोट क्यों दे, फिर उसके बाद मैं बिलाल भाई के पास जाऊंगा कि MQM jamaat e Islami को वोट क्यों दे।
जी ठीक है
आप मुझे अब, अब आपने काम पिछले दफ़ा मुझे काम नहीं बताया, MQM में काम भी बताना, इसमें भले आप मरदमशुमारी का क्रेडिट ले लें यार, लेने दें उनको, ठीक है, मरदमशुमारी भी ले लें, बाप तिरपन यूसी भी ले लें, आप अब आप दो मिनट आपके हैं, MQM को क्यों वोट देना है, आपको कन्विंस करना है, मुझे भी बिलाल भाई को भी। बिलाल भाई आप दे देगा अगर कन्विंस कर लिया तो उन्होंने, डन हो गया।
भाई, MQM को देखें, सबसे पहली चीज़ MQM जब से मर्जर की बात की मैं बात कर रहा हूँ आपसे, सही है ना, एक मुत्तहिद मुनज़्ज़म मुतहर्रिक MQM है, लीडरशिप Karachi में मौजूद लीडरशिप है, सही है, कोई मसला हो आप उस लीडरशिप से डायरेक्ट राब्ता कर सकते हैं।
हम्म सही है। हम्म हम्म
ऐसा नहीं है कि मैं उस लीडरशिप से मिलने जा रहा हूँ तो मुझे ये बोला जाए कि आधे घंटे आपने इससे मिलना है उससे मिलना नहीं मिल सकती।
हम्म सही।
आप डायरेक्ट राब्ता कमेटी से, आप डायरेक्ट कन्वीनियर से बात कर सकते हैं। तीसरी चीज़ ये मरदमशुमारी, जैसा कि आपने बोला तिहत्तर लाख लोगों को बाजियाब कराया, इस पर भी हमने कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करा, इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करा अभी भी हमने
देखिए इस पे तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बिल्कुल क्रेडिट देता हूँ मैं, अगर किसी ने कुछ नहीं करा तो एटलीस्ट हमने इसमें मैं आपके साथ हूँ। हाँ सही सही
ये करा ना, सही है, ये करा। चौथी चीज़ तिरपन यूनियन काउंसिल, उनका जो बजट आना था वो सारी चीज़ें उसको भी हमने बाजियाब करा लिया।
हम्म
और इंशाअल्लाह हम इस बल्दियाती इलेक्शन को भी कलअदम करा के हम बल्दियाती इलेक्शन भी लड़ेंगे, बहुत जल्द लड़ेंगे।
अच्छा, अच्छा,
अपने ये फेस पूरा करें, हम उसको वो भी करेंगे, हम छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि ये हमारा शहर है, हमारा इख्तियार है।
सही है।
अट्ठानवे फ़ीसद गरीब मुतवस्सित तबके की नुमाइंदा जमाती MQM है। और आप अभी रोडों पे चले आएँ, बल्कि इस पॉडकास्ट के बाद आपको आवाम खुद बताएगी कि इस Karachi के लिए काम किसने करा।
हम्म हम्म
हमारी कारकुन थे, हम ही गली मोहल्लों में निकल के, हमारे जब बारिश होती है जो रोडों में नाले भर जाते हैं, पानी भर जाते हैं, तो हम ही मदद कर रहे होते हैं लोगों की, हम ही खड़े हुए होते हैं उनके साथ, हर दुख दर्द तकलीफ में हम ही साथ खड़े होते हैं उनके। आज मेरे इलाके में अगर कोई पीएमटी बंद हो जाए तो लोग सबसे पहले भाग के सेक्टर ऑफिस आते हैं, वहाँ के सेक्टर इंचार्ज को बोलते हैं कि भाई मेरे इलाके में ये पीएमटी बंद हो गई है, लाइट नहीं आ रही है, आप लाइट खुलवा दें।
हम्म हम्म
अगर MQM काम नहीं करती तो Karachi की आवाम बाशऊर है, पढ़ी लिखी है, दुनिया जानती है, तो वो क्यों आएगी किसी के पास?
हम्म सही
अगर मैं काम नहीं कर रहा हूँ तो मेरे पास लोग क्यों आएंगे?
हम्म
अगर मैं काम नहीं कर रहा तो मेरे पास क्यों आएंगे लोग? तो वो आती इसलिए है ना कि मैं काम कर रहा हूँ, अगर नहीं करूँगा तो नहीं आएंगे मेरे पास।
बिल्कुल ऐसी है।
और एक चीज़ ये है कि हमने भी अपने बड़े बूढ़ों से सुनी है कि जो काम करता है लोग उसी को तनकीद का निशाना बनाते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हम काम करते हैं, हमने इस शहर के लिए डिलीवर करा और इंशाअल्लाह आगे भी करेंगे। और अभी जैसा कि अभी एम एन ए और एम पी एस के टिकट जो कल जो है एम एन ए के टिकट अनाउंस हो गए, तो तकरीबन कोई बुज़ुर्ग नहीं है हमारे पास, तमाम यंग लोग हैं, नौजवान लोग हैं, वेल एजुकेटेड लोग हैं, जो कि नुमाइंदे हमने अट्ठारह अनाउंस करें, ठीक है, उसको हम इंशाअल्लाह आठ फरवरी को जीतेंगे और उसके बाद अपनी आवाम के जो काम रह गए, जो मसले मसाइल रह गए, उसको हल करेंगे।
हम्म सही है। बिलाल भाई दो मिनट आपके पास है।
इनकी बात को रद्द नहीं करना, अपनी बात करनी है। अब ये नहीं कि आप इस पे पट्टा करने बैठ गए कि इन्होंने ये बोला, इन्होंने हाँ हाँ।
चलें, इन्होंने बात की, थोड़ी सी मैं बात करूँगा।
jamaat e Islami वो बाद में, लेकिन jamaat e Islami को वोट क्यों देना?
अच्छा, jamaat e Islami, jamaat e Islami को वोट क्यों दें?
कारकर्दगी बतानी है jamaat e Islami की। इन्होंने कारकर्दगी बताई, दो तीन पॉइंट बताए हैं, कामयाब हो गए।
ठीक है,
कारकर्दगी बतानी है, एहतजाज कारकर्दगी नहीं है।
एहतजाज के नतीजे में रिजल्ट आया तो कारकर्दगी है, ठीक है।
हाँ वो कारकर्दगी
बहरिया टाउन का क्रेडिट आप जमात से नहीं ले सकते, ठीक है, जो बहरिया टाउन के मुतासरीन को वापस दिलाए।
अच्छा। हम्म। हम्म।
फिर आप उस पर आ जाएँ कि किसी भी किस्म की कोई आफत आती है, कोरोना हो jamaat e Islami अल-खिदमत की सूरत में, सैलाब हो, ज़लज़ला हो, अल-खिदमत की सूरत में jamaat e Islami सामने खड़ी होती है, वॉलंटियर्स।
हम्म।
मौजूदा बल्दियाती निज़ाम, नौ टाउन्स jamaat e Islami के पास हैं, तीन पीटीआई के पास हैं, तेरह, बारह या तेरह पीपल्स पार्टी के पास।
हम्म। हम्म। पीपी के पास है।
आप लियाकताबाद टाउन जाके देखें, नाज़िमाबाद टाउन जाके देखें, नॉर्थ नाज़िमाबाद, आप गुलशन टाउन देखें, गुलशन टाउन में मेरे ख्याल में अब तक कोई इन सारे नौ टाउन्स के अंदर थर्टी प्लस पार्क्स ऐसे हैं कि जो बहाल किए गए, ठीक है, जिनकी ग्रिलें तक
हम्म। हम्म। इसका क्रेडिट मेयर कराची को नहीं जाता?
क्यों नहीं, मेयर कराची के पास सड़कें, सड़कों का क्रेडिट मेयर कराची का है, वाटर एंड सीवरेज बोर्ड का क्रेडिट मेयर कराची का है, ठीक है।
मैं पूछ रहा हूँ। हाँ। सही है। सही है।
jamaat e Islami उन पार्क्स की बहाली पे काम कर रही है, तीस से थर्टी प्लस पार्क्स हैं कि जो बहाल किए गए हैं, जिनकी ग्रिलें तक चोरी हो गई थी। इसके अलावा आ जाएं कि jamaat e Islami अब वो जो सड़कें बनाने का बजट है, पैच वर्क का, पूरी सड़कें नहीं, पैच वर्क का जितना इख्तियार है, उसमें वाटर एंड सीवरेज बोर्ड चूँकि मेयर कोऑपरेट नहीं कर रहा, कब्ज़ा मेयर साहब जो बैठे हुए हैं वो कोऑपरेट नहीं कर रहे, अब पैच वर्क कर दें तो फिर दोबारा रिजल्ट ये होगा कि जी वो बर्बाद हो जाएगा।
हम्म। हम्म, पैच वर्क। हम्म। हम्म। सही है।
तो पहले सीवरेज, पहले फेज़ में हम उसका सीवरेज का काम कर रहे हैं। दूसरा इस पे आ जाएं कि इन नौ टाउन्स के अंदर आप जो अमला काम कर रहा है उसकी सूरत हाल देख लें जाके। आप अभी नौ बज रहे हैं ना, इस वक्त भी आप वाटर पंप चले जाएं, आयशा मंजिल चले जाएं, आपको सफाई करता हुआ अमला नज़र आएगा।
हम्म। अच्छा।
यही अमला क्यों नहीं नज़र आता था, क्यों नहीं निकलता था, क्यों लियाकताबाद की सड़कों पे कचरे, सड़क के बीच में ढेर लगा होता था, अभी नहीं है।
अभी नहीं है कचरा। अच्छा।
ठीक है,
चलें इसके बाद।
चलें इसके बाद, डन है इसके, इस चीज़ पे तो चलें, कोई मसला ही नहीं है।
डन हो गया।
लियाकताबाद चलना है जहाँ चलना है।
सही है। ठीक है।
पंद्रह बीस साल से पड़ी जो गल सड़ रही थी, पच्चीस गाड़ियाँ नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन ने बहाल की, पंद्रह बीस गाड़ियाँ गुलशन टाउन ने की, मॉडल टाउन ने की।
हम्म।
यानी जहाँ जहाँ हम हैं वहाँ आप jamaat e Islami से इख्तलाफ कर सकते हैं, एक चीज़ पे आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, इख्तिलाफ़ नहीं कर सकते कि ये बेईमान होंगे, ये चोर होंगे, ये खाएंगे। इस चीज़ का तो क्रेडिट इवन MQM के लोग भी देते रहे। यानी अभी नेमत साहब का इंतकाल हुआ तो उस पर Mustafa Kamal साहब के स्टेटमेंट्स हैं बहुत सारे।
तो खैर Mustafa Kamal को भी आप ये क्रेडिट दे सकते हैं।
Mustafa Kamal को भी, यानी कि मैंने तो ये क्रेडिट दिया ना कि कंटिन्यू किया वर्क, ठीक है।
हाँ।
अब इस पर तो जब कम वसाइल में डिलीवर करके दे रहे हैं, चीज़ें बेहतर हो रही हैं। गुलशन टाउन में अभी कोई सफाई मुहिम चल रही है, उसके नतीजे में आप राशिद मिनाज पे जाएं तो राशिद मिनाज पे आपके जितने फुटपाथ्स हैं वो सारे रिहैब हो रहे हैं।
हम्म।
अच्छा, वाटर उसकी मार्किंग हो रही है, रोड मार्किंग।
देखिए ये काम अब मैं आपको बताऊँ, काम तो अभी पीपल्स पार्टी भी करवा रही है, लेकिन हम क्या बोल रहे हैं उसको कि इलेक्शन करीब है इसलिए काम हो रहा है। तो हम ये jamaat e Islami को बोल सकते हैं भाई इलेक्शन करीब है, फरवरी के बाद जो है jamaat e इस्लामी भी नहीं दिखेगी, पीपल्स पार्टी भी नहीं दिखेगी, वही कराची का हाल होगा।
आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं। दो महीने हुए हैं नवंबर में डीडीओ पावर्स मिले, दो महीने हुए हैं।
हाँ हाँ
और ये भाई साहब जो बात कर रहे थे ना कि जी हमने भर्तियां करवाई कराची के लोगों की, तो सिर्फ गुलशन टाउन के अंदर ही
हाँ हम्म
कई लोग ऐसे हैं कि जो बोगस तनख्वाहें उठा रहे थे, उनको फारिग किया अभी, जिसके नतीजे में एहतजाज भी किया उन्होंने कि काम नहीं कर रहे, घर पे बैठे हुए।
अच्छा।
यानी वो टाइम था ना कि सेक्टरों पे ड्यूटियों की हाज़िरियाँ लगा करती थी।
हम्म
तो ये तो वो बात कर रहे हैं जिन्होंने इदारे तबाह कर दिए। तो बहरहाल मौजू कहीं और चला जाएगा। मैं बात ये कर रहा हूँ कि jamaat e Islami को वोट आप यूँ दें कि डिलीवरेबल लोग हैं, आप रिलाई कर सकते हैं, बिकेंगे नहीं।
हम्म सही
कोलेशन में भी जाएंगे तो कराची और उसकी आवाम के लिए बेहतरी के लिए जाएंगे।
सही है, ठीक है। तो ये कंक्लूजन इसकी तो निकल नहीं सकती या हम किसको वोट दें, लेकिन जो देख रहे हैं उनको अंदाज़ा हो गया होगा कि किसको वोट देना। अगर नहीं भी हुआ तो ये एक डिबेटेबल बात है, लेकिन मेरे एंड से मुझे लगता है कि jamaat e Islami और MQM दोनों वो जमात हैं जिन्होंने आखिरी दफ़ा कराची में काम किया है, चाहे वो नेमतुल्लाह खान साहब का दौर हो चाहे वो Mustafa Kamal साहब का दौर हो। तो कोलेशन अगर बननी चाहिए तो यहाँ बननी चाहिए, मेरे पर्सनल ओपिनियन है। बाकी वो तो आ, जमातों का मामला आप दोनों के भी बस में नहीं है ना, वो Mustafa Kamal को समझा सकते हैं ना आप हाफिज़ नईम को समझा सकते हैं। लेकिन इन दी एंड मैं चाहता हूँ कि कराची, आप दोनों चाहते होंगे कि नौजवान नस्ल है, हम भाई हमारे लिए कराची में कुछ भी नहीं रखा हुआ।
एग्जैक्टली ऐसा ही है।
कराची में हमारे लिए सिर्फ चाय के होटल रह गए, ठीक है ना, बैठने के लिए। वहाँ पर जाके हम पूरे दिन जो नौ घंटे दस घंटे काम करके आ रहे थे उसका स्ट्रेस निकालते हैं, घर जाते हैं और अगले दिन की तैयारी करते हैं। तो कुछ भी नहीं है। क्लोजिंग वर्ड्स आपसे लूँगा, फिर क्लोजिंग वर्ड्स आपसे लूँगा। election 2024 MQM pakistan किस तरह देख रहे हैं, कहाँ देख रहे हैं mqm pakistan को?
जी mqm pakistan की तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल है और बहुत अच्छी है। नवंबर से इंशाल्लाह हमने जलसे भी करे हर टाउन में।
अच्छा, मैं यहाँ पर एक चीज़ रहेगा, अगर कोई MQM का मंशूर भी आया उस मंशूर को थोड़ा डिस्क्राइब करना, और jamaat e Islami की तरफ से कोई मंशूर आया अभी तक?
jamaat e Islami का तो मंशूर सबसे पहले आया था, डॉन की आपने मेन लीड नहीं पढ़ी थी।
चले तो इसको डिस्कस कर लेते हैं, मंशूरों को भी डिस्कस कर लेते हैं।
मंशूर मैंने आपको दो तीन नुक्ते उसके बताए थे मंशूर के, हमारी तो पूरी किताबचा छपा है मंशूर के ऊपर, मतलब काम ही इतने।
हम्म। हाँ वो तो मैंने देखा। हाँ।
खैर एक तो आईनी तरमीम का है हमारा जो मंशूर में सबसे पहले वो जो मैंने आपको बताई ना अभी एन एफ सी अवार्ड जो था मरकज़ से जो पैसे आ रहे हैं।
आईनी तरमीम क्या? हम्म। उसी तरह एक जो है बल्दियात के लिए भी जो है,
जी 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 बल्दियात के लिए भी मंशूर नहीं, मगर ये है कि मेन बल्दियात में भी हमारे काम आएगा अगर वो
मतलब वो एनएफसी अवार्ड जो है वो एक सूबा, एक तो ये एनएफसी अवार्ड तो सूबा को मिलता है ना, एक सूबे के नीचे जो चेयरमैन और वाइस चेयरमैन को भी आए, ठीक है, सही है, सही है।
जी नीचे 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 डिलीवर करना है उसका, सबसे मेन नुक्ता हमारा यही है। और दूसरी चीज़ ये है कि सेहत के हवाले से ही बहुत सारे काम हैं और एजुकेशन के हवाले से, और एक ये सहाफ़ियों के हवाले से एक काम है mqm pakistan ने मंशूर में अपने शामिल करा है, वो ये है कि जो जितने भी एड्स वगैरह आते हैं ना, उनके जो पैसे आते हैं वो जो सहाफ़त के अंदर जो सहाफ़ी हैं और जो नीचे के जितने मुलाजिम होते हैं उनसे मुंसलिक करी जाए ताकि उसका बेनिफिट उन तक पहुँचे।
हम्म। क्या? हम्म। हम्म। अच्छा, एक ये भी है, अगर आप बोल रहे हो कि बल्दियाती इलेक्शन को जो है अगर जब तक बल्दियाती इलेक्शन ना हो तब तक जनरल इलेक्शन ना करवाया जाए, तो एक ये भी ऐड आप लिख लें अपने पास। <laughs> एक ये भी है मंशूर। हाँ, jamaat e Islami का मंशूर।
jamaat e Islami का मंशूर चूँकि jamaat e Islami Pakistan का मंशूर है तो वो पूरे पाकिस्तान के हवाले से है।
हम्म।
उसमें जो Karachi से मुतालिक चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने डिस्क्लोज कर देता हूँ, क्योंकि हम Karachi की बात कर रहे हैं।
हम्म।
मजबूत बल्दियाती निज़ाम जिसमें फ़ंड्स की तरसील, पी एफ सी अवार्ड ये शामिल है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, इसके अलावा बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम, ठीक है। Karachi में यूनिवर्सिटीज़ का क़याम, Karachi में शार इस पर नई आबादियों का क़याम। नई आबादी से मुराद जिस तरह पहले के एम सी, के डी ए स्कीम्स लॉन्च किया करती थी, हम भी जिस जगह बैठे हैं ये स्कीम्स हैं, तो
हम्म। सही है। अभी भी होती है लेकिन उनके साथ स्कीम हो जाती है।
उनके साथ स्कैम हो जाता है।
<laughs> हाँ।
<laughs> तो बहरहाल वो स्कीम जो लास्ट आई थी नेमतुल्लाह खान साहब के टाइम पे आपका तैसर टाउन के नाम से, तो वो भी आज तक इन्होंने उसको आगे बढ़ाया नहीं है।
हाँ। सही। वो आज तक वैसी ही है तैसर टाउन में।
वैसे ही है वो, उसको आगे बढ़ाया नहीं है उसको, यानी कि ना वहाँ पे डेवलपमेंट की है तो उसके नतीजे में कुछ चीज़ें आगे बढ़ नहीं सकी हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये है।
बाईस में से कितनी सीटें jamaat e Islami की Karachi में?
देखिए, कैंडिडेट तो सब पे हैं,
जाहिर है।
कैंडिडेट तो तमाम जगहों पे हैं, सही है।
हाँ।
बाईस एन ए की और सैंतालीस सूबाई की, सब जगह पे।
हम्म।
इसमें से मेरे अंदाजे के मुताबिक सोलह सत्रह ऐसी हैं जिस पे मुकाबला होगा।
तो बचा क्या पीछे?
मुकाबला होगा, मैं मुकाबले की बात कर रहा हूँ, यानी Jamaat e Islami either it will on first और सेकंड।
हाँ सही, वो तो सब पे ही होगा। हाँ चले। हाँ। मतलब कि बाईस में से सत्रह सीटें बोल रहे हैं आपके jamaat e Islami ले जाएगी।
पंद्रह ले जाएगी। कितनी सीट का है वो बताए ना हमारे।
सीट सीट कितनी ले जाएगी?
हाँ, बाईस में से।
यार सीट ले जाने का तो मैं आपको बता रहा हूँ ना, मुकाबला होगा, क्योंकि देखें लास्ट बल्दियाती इंतखाब जहाँ जहाँ हमने जीता है, लांडी टाउन उठाएं सत्तर हज़ार वोट, नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन उठाएं आप तकरीबन पैंसठ हज़ार वोट, औरंगी टाउन उठाएं जहाँ से हाफिज़ साहब कंटेस्ट कर रहे हैं अस्सी हज़ार वोट।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह तो लियाकताबाद टाउन क्लीन स्वीप किया है, वहाँ पे भी कम व बेश इतने ही वोट हैं। तो इस हिसाब से देखें तो हमारा अच्छा वोट बैंक मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, और जो कि जिसको कह सकते हैं आपके रिफ़्रेश वोट है, तो फ्रेश वोट हमारे पास मौजूद है।
हम्म। सही है। इनको कितनी सीटें मिल जाएंगी बाईस में से?
बाईस में से मैनेज करने वाले जितनी देना चाहें दे दें, बाईस दे देंगे।
अच्छा, मतलब इनको कोई मैनेज कर रहा है?
माइक्रो लेवल पे मैनेज हो रहे हैं यार।
अच्छा।
अब मैनेज हो रहे हैं, ये जीत रहे
<laughs>
हाँ सामने
हैं। <laughs>
नहीं, फिर भी कितनी कितनी सीटें मिल जाएंगी?
है ना चीज़ें। इनका मैं बता रहा हूँ ना, इनका भी मुकाबला है दस बारह सीटों पे।
अभी तो आपके जो jamaat e Islami के जो वो हैं वो बोल रहे हैं पैंतालीस साल की उम्र से कोई बंदा कोई सपोर्ट नहीं करता है mqm को, फिर भी सीटें जीत रहे हैं।
पैंतालीस साल देखें ना, वो आधा सच झूठ से ज़्यादा ख़तरनाक होता है।
हम्म।
तो भाई साहब ने जितनी बातें की ना उसमें आधा सच बोला है।
अच्छा।
तो वो पॉडकास्ट उठा के आप सुने, उसमें पूरी बात ये थी कि पैंतालीस साल से ज़्यादा कोई टेन परसेंट लोग भी सपोर्ट नहीं कर रहे, ठीक है। तो वो परसेंटेज निकालें तो एक बहुत बड़ा अमाउंट बन जाता है। उसमें चार लोग आके वीडियो बना के कहते हैं कि जी मैं भी दे रहा हूँ, मैं भी दे रहा हूँ, तो वो बात की नफ़ी नहीं हो जाती, ठीक है। पॉलिटिकल स्टंट है वो, आपने प्रोपेगेंडा कर दिया, कोई मसला नहीं, जवाब दे दिया उसका, एक्टिविटी बराए एक्टिविटी आप उसको कह सकते हैं।
हम्म।
तो इस तरह है मामला सारा।
तो ये आपने ना jamaat e Islami के नंबर बताए ना mqm के नंबर बताए। अब अब मतलब अब बंदा अपना तो बता देता, मैं तो वो तो मैं तो होता, मैं तो बोलता बाईस के बाईस jamaat e Islami जीतेगी भाई, जीतेगी, कर लो।
अपना क्या, मैं अंदाज़ा ही लगा सकता हूँ भाई, मैं jamaat e Islami को सपोर्ट कर रहा हूँ ना, तो मैं आपको अंदाज़ा ही बता रहा हूँ ना मेरे भाई के मुकाबला करता देख रहा हूँ मैं उनको सोलह सत्रह सीटों पे।
हाँ, तो आपने अंदाज मुकाबला करता था। mqm कितनी सीटें लेके जा रही है बाईस?
mqm लेके जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह अट्ठारह से बीस फीट mqm की।
बता दिया आपको, पक्का पक्की वाली रिपोर्ट आ गई।
कि मुकाबला ही नहीं है ना हमारा तो किसी से।
ये उसी तरह की रिपोर्ट है जैसे कमाल भाई <laughs> वज़ीर आला बन रहे थे
नहीं इंशाल्लाह बनेंगे, इंशाल्लाह।
वज़ीर आला बनेंगे कमल। अरे ज़बरदस्त, यानी कि फिर ये आएंगे आपके पास कोलेशन के लिए।
हमें तो अच्छे की उम्मीद है और हम अच्छे ही सोचते हैं।
सही है, ज़बरदस्त। अट्ठारह उन्नीस सीटें आप लेके जा रहे हैं और बकिया ये लेके जाएंगे या कुछ भी नहीं लेके जाएंगे?
जी जी इंशाल्लाह। ये कुछ भी लेके नहीं आएंगे, ये फिर बैनर तैयार कर रहे होंगे अभी ये, और नौ फरवरी से लगाना शुरू करेंगे।
कुछ भी नहीं लेके जा रहे हैं।
धांधली हो गई, हमारा मैंडेट खा लिया, आरटीएस बैठ गया, ये इस चीज़ की तैयारी कर रहे होंगे।
अच्छा, ये सही, चले ज़बरदस्त, बड़ा मज़ा आया बाइकआउट के।
और ये बाइकआउट की तरफ जा रहे हैं।
वैसे बाई वैसे आप
वो तो वक्त बताएगा,
<laughs>
दोनों ही बाइकआउट के चैंपियन हैं अगर हम माजी उठा के देखें तो।
वक्त बताएगा।
चले हाँ
हमने करा है जहाँ जहाँ नुकसान हो रहा था कराची को, इसलिए बाइकाट। इन्होंने
हाँ, जहाँ
सही है,
किस बिहाफ पे करा है वो पूछ लें।
वोट नहीं पड़ रहा था, जहाँ वोट नहीं पड़ रहा था, मुंह की खानी पड़ रही थी, वहां वहां की है।
चले ये एक हाँ ये एक बहस है जो जारी रहेगी ता क़यामत। बहुत शुक्रिया आप दोनों का टाइम देने के लिए, और आपका भी शुक्रिया, आपने दोनों की बातों से मेरे ख्याल से अख़ज़ कर लिया होगा या नहीं भी किया तो अभी आठ फरवरी में टाइम है, सोच लें क्या करना है। बहरहाल मुझे दीजिए इजाज़त, इस सिलसिले को मैं इलेक्शन तक जारी रखूँगा। अभी बहुत सारे गेस्ट हैं, हम यहाँ पर शुगल लगाएंगे। यहाँ पर हम हमें मज़ा आ रहा है फड्डा देखने में। हम पीपल्स पार्टी के लोगों को भी बुलाएंगे, आपस में लड़वाएंगे। तो आप भी इंजॉय करें, मैं भी इंजॉय कर रहा हूँ। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।